हलो फ्रेंट्स वल्कम बेक टू मॉम्स अड्डा आज इस वीडियो में मैं डिस्कस करूँगी प्लेइपैंस के बारे में और साथ ही में मैं अपना रिव्यू शेयर करूँगी लवलप वंडर जोवेपैंस का जिसको मैं अपने बेबी के लिए बर्ट से यूज कर रही हूँ इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं जो इस प्लेइपैं को बैस्ट बनाते हैं अकॉर्डिंग टू मी प्लेइपैंस के लिए जब बेबी मुग करना है स्टार्ट कर देता है बेबी के आदत क्या होती है कि कहीं भी उसको कुछ समान मिलाओ उठा कर जल्दी से अपने मुग में छोड़ सकें जहां सी वो इधर उधर बाहर क्रॉल ना कर सकें मुव ना कर सकें और कोई भी चीर उठा कर अपने मुव में आ दे सकें आपने आपको हम ना पहुचाएं तो इस तरीकी का एक एंवार्मेंट हमें प्लेइपैं के अंदर मिलता है तो चलिए डिसकस करते हैं इ इन वन उटिलिटी मीन्स इसको रॉकर, नापर और प्लेयार्ड में में कनवर्ड Tenemos ancestors saving one utility में इसको रॉकर नापर और प्लेयार्ड में कनवर्ड कर सकते हैं जैसे जैसे बीबी बड़ा होता है तो सबसे पहले देख लेते हैं रॉकर में कैसे चेंज करता है नीचे यह फोर् इसको हम attach भी कर सकते हैं, detach भी कर सकते हैं according to our convenience ये newborn baby से लेकर 1 year तक के baby के लिए suitable है nap time के लिए इसमें फिर ये iron से बनीवी sticks लगाते हैं और फिर उसमें cushion लगा देते हैं तो ये baby के nap time के लिए ready हो जाता है napper इसके बाद हम देख लेते हैं कि इसको play yard में कैसे convert करते हैं जैसे जैसे baby बड़ा हो जाता है, वो crawl करना start कर देता है toddler हो जाता है, तो फिर उसके लिए ये play yard best है इसमें baby बैट कर आराम से खेल सकता है नीचे जो cushion हमने नपर में लगाया था, वो ही same cushion इसमें लगता है next feature हमें इसमें मिलता है zipper way जिसके through baby play pen के अंदर enter ये exit कर सकता है जब उसका मन चाहे वो play pen के अंदर जाकर बैठ सकता है जब उसका मन चाहे वो बहार आ सकता है जब baby चोटा है जब हमें उसे safe area में रखना है तो हम zipper को close ही रख सकते है next feature हमें इसमें मिलता है three detachable pockets which is used to keep the baby essentials like baby diapers, baby wipes, baby toys और कुछ भी जो आपके पास baby essentials है वो आप इसमें three pockets में रख सकते है next feature हमें इसमें मिलता है detachable diaper changing table with a safety strap that holds baby weight up to 15 kg तो ये एक सही option है इसको हम लगा भी सकते है रिमूब भी कर सकते है diaper changing के time तो इस तरीके से हम इसमें straps लगाएंगे और diaper change करेंगे भी next इसमें हमें मिल जाती है detachable canopy with mosquito net जिसमें हमें मिल जाते हैं three toy bar with three stuffed toys तो ये mosquito net baby को play add के अंदर mosquito से protect करती है और जो इसमें stuffed toys है उसको baby बहुत ही enjoy करता है play add के अंदर next it has airy mesh on two sides for ventilation and visibility आप देख पा रहे हैं कि visibility बिल्कुल clear है airy mesh मिलता है जिससे baby को suffocation नहीं हो पाती है play add के अंदर और baby अपने play को पूरा enjoy कर पाता है next is play band में two wheels मिलते हैं one side जिससे play band move करने में easy रहता है next feature इसका है easy and compact fold means इसको easily हम open कर सकते हैं कुछ इस तरीके से और फिर easily इसको fold भी कर सकते हैं कुछ इस तरीके से तो ये एक travel friendly product है अगर हम कहीं जा रहे हैं तो हम इसको easily open ये close कर सकते हैं और अपने साथ इसको carry कर सकते हैं love love wonder joy play band आपको amazon.com और love love.com दोनों पर available है जिसको purchase करने की links मैंने description box में देगी आप I hope guys आपको ये video पसंद आया होगा पसंद आया तो like कीजिए और अगर आप मेरे channel पर नए है तो channel को subscribe कीजिए thank you